तो दोस्तो हमने बहुत सारे वीडियो बना रहे है मुबाइल का आज एक लप्टाप का वीडियो बना था हूँ यह कमून प्रॉब्लिम के वीडियो है लेप्टाप का हींच होता है अब सभी को पता है यह हींच टूट जाता है और उपर का जो कवर हो उठ जा रहा है तो यह हींच कैसे हम घर वाइट रिप्यार करें क्योंकि जब भी हम इसको सार्वी सेंटर में या कहीं भी लेके जाएं एच पी का सार्वी सेंटर में लेके जाएंगे तो यहां पर लगभग तैं querer lookик कर जाएंगयों अर्बाहर में कराएंगे तो फिड भी हांपे 15 से 6 लासोव kषज तो हो जाएगा उससे जएदा भी ओका तो आज एस वीडियो में हम करने वालक का हींच रिप्यप्यार और आपको दिखाएंगे क्या घर बैटे आप लैप्राप का हींच कैसे हो कर जो मार्केट में 30 रूपया में मिलता है आपको और चाहिए जो 15 के में मिल जाता है koda लेकर से हो जायाता है शूर्स सेमय-z चाहिए यह सार कि और शोल्डर आयरोन यह साहरे चीज लेकर घर यहाँ पर लेपटेप रीपीर कर सकते हो डाप हम więcej शॉपन करना और आप इस laptop को ki науч करना है ओ्हले आप को दिखाता हूं सबसे अच्छा सभी तरीके से और आसन तरीके से कि ऐसे आप यहां पे लैपटोप उपन कर सकते हो तो लाइट में ने ठीक कर लिए यहां पर तो आपको क्या करना है पहले लप्टॉप का जितना सारे स्कूरू आपको बाहर से दिखाई देगा ओ सारे स्कूरू यहां फे खोल लेना है उसको साथ सोल्डर को भी हीट में लगा देना है क्योंकि इसको हीट चाह लेकिन इसमें लेफ साइड में भी आप देख सकते हो इसमें तूट जाएगा तो इसको पहले ऐसे ओपन कर लेना है और सबसे आसान तरीका है और आप धीरे से इसको ओपन कर लो का कि ताके कुछ फ्रॉब्लेम ना हो तो यहां पर यह ओपन हो गया ओपर का बेजल आप का आपको पिस यहां पर तूट शुका है जो यहां पर हींज यह पर तैट होता है वह वाला आहँर में प्लास्टिक बडि से इंट्ट अब जूम करके देखा स्कूरू यहां पर आ गया है और उपन करने के लिए आपको स्कूरू डे टो जिदना आपको दिखा हूँ दे रहा है सामने ओ पहले ऑपन कर लो कि धर एक दो प्했다 ऑपन हो गया है आप इसको डिस्पलेग्ट केबल कर देना है नहीं तो आपको प्रॉब्लेम हो जाएगा और टूट ऐसा ओपन करना जैते तूट नहीं टूटे ठीक है तो यहां पर हो गया LCD ओपन आप LCD को हम साइड में करते हैं क्योंकि इस लैप्टप का LCD का प्राइज भी बहुत ही होता है और और यहां पर मिलता नहीं ते हैं और मिल बंढ़ जाता है तो प्राइक को ज़्यादा पर था थी डउक होगे आप हमें क्या करना है इस BODY से टूटली इसको निकल लेना है और पुरा जितurn confess फुर्य एलिए ओपन कर लेना है तो हेंच सुनग होगा है वो स्कुरू आप पहले ओपन कर लो पन हो जाने के बाद आपको यह आप नीचे वाला हिस्सा को ओपन करना तो नीचे वाला का हिस्सा ओपन करने के लिए आपको नीचे जितना स्कुरू दीख रहा है इसका बाडी में वह स्कुरू आप ऐसे ओपन कर लो जितना देख रहा आपू आप जब पूरा स्कूर ओपन हो जाएगा आपको पहले यहां पर कीबोर्ड को निकलना है यह कीबोर्ड नहीं निकलेगा आपको एक प्लास्टिक सा टूल चाहिए जिसमें खुल नहीं देखो साइट मोचल में परिभूड'll ऐखनाँ aja और ऑपन हो जाएगा तो तो थोड़ा सब्सक्राइब और तो उससा में छक्यो हो प्रियुक्त अब muci तो यहां पर देखो धीरे से मैंने इसको उपेन कर लिया तो उपेन करने के बाद ऐसा सीचुशन हो गया नीचे वाला हिस्सा लाग हो गया उपर वाला हिस्सा लाग हो गया जिसमें मादर बोड है हैं तो यहांपे एक ओयर आप देख पा रहा हो यह जो हे तो यह निशे वाला इस्सा आप MP3 को तूछा साइड कर लेना है यह काube विव चपार पांजी जाता है तो यह यह राइट साइट में हुआ था फुरा तूट है पांजीश से लेकिनि यह छाओ हम यहां पर फकरता है यहां पर आगे चला गया और नीचे में भी जहां यहां पर रहता है हींच यहां पर बीटों तरब में यह हैं लेट साइड और यह राइट साइड में तोक फूल करने होता था सब्सक्राइए नहीं हो से फैब करना था रहा हो यह जो कि लिभार के पास जाके इसको जालाई करना होता तब है हो होता है और जहां पर पकरते हैं तो मैं यह क्या करूँगा है गम शूख aja js Playing का जो पकरने वाला चीज होता है उसको लगाएंगे और यहां पर जितना इस इसको खोड़ना है या मेरी जितना सारे स्कुल उख को हिंज के कर लेना अब बाद यह जो स्कूरूब पगर ना यह वाला चीज को यहां पर बैटाना यह पर बैटाना है और जहाँ पर का वहला स्लाट मिल रहा है वहां पर आप सोलडर से कर सकते हो लेकिन आपर शोट नहीं मिल नहीं disappointing इहां पर slot अपको create करना होगा अर्लाइट 8 से अर्लाइट गर्ण को भी में दिखाऊँंगा कैसे यह करना है पहले में नीचे वाला जो हिस्सा इसमें भी ऐसा ही होगा है तो यहां पर में यहां पर actual lot है तो यहां पर यह चीज ठीक हो जाएगा तो इसी पर लगाने के बाद यहां पर थोड़ा सा प्रेस करके साइड वाला मोर देते हैं तो यह क्या होता है आपका यह जो चीज यहां पर स्कूरू बगार निका ओ यहां पर स्लॉट में लग जाएगा और आपको बाद में अपर वाला हिस्साय ना इसमें अक्चाली नहीं है अगदम भी पर नहीं है तो इस लॉट के लागाने के लिए आपको थोड़ा सा सुल्डर से हलका लगाना है नहीं तो इधर उधर हो जाएगा तो प्रॉबल्लम होगा आपको ठीक है तो यहां पर हमने क्रिएट करूंगा यहाहाँ पर नहीं है तो थोड़ा सा हीुड दे के हम यहाँ लगा देंगे और लगाने बद थोड़ा सा हाँ पर फिविक कूई भी लगा इंग है लेकिन थीयाँ पर हमें घ्रेट करना होगा आप करने का चने चासी चाहाँ आप देख लो टूजर सेफा कर लो और जहां पर स्क्रू लगना लगता है होँ वहां से थोड़ा सा मतलब हलका सा स्ल्डर लगाके लगा देना नहीं तो यहां पर इधर हो जाएगा तो आपका भॉडड घराप हो जाए इसको भी धन राकना है नहीं तो आप नयात तरीके से यूज नहीं कर पाऊँए यह एक बात है ना यहां पर्वा करना है फेवी-क से आप यह देखो एरलाइट जो है वाभी हमें करना है दोनों को गुलू डबा से लेने के बाद यहां पर आपको घोलना है और इसको अच्छे तरह से these you a मिक्स करने में यह जो गाम क्रिक होगा ना यह बहूतभी बढ़ीगा क्रियर आ ऐसे मिक्स कर लेन आप मिक्स करने में वाइट वाइट आएगा और यह विख एससी तरह के से क्षप वाइट में लगा दो इस गाम एक्चॉली फीक्ष्ट होने का टाइम लगता है फोर आवार्स मतलब यह गाम फीक्ष्ट होने के लिए चार आवास टाइम लगता है लेकिन उससे पहले आपको जब यह पर लागा देंगे लागाने के बाद यह क्या होगा साइड हो जाएगा तो आपको एक घंटा या फिर से एक बार देखना होगा और इसको फिर से उठा देना होगा फिर Wanna जो अपे नजाए नहीं तो स्कुरू टाइट करने में प्रॉब्लमा कंहाएगा तो राइट आपको यहां लेप्ट साइड में भी कर लूंग में दीरे दीरे यहां भी लागाना है जहाâteभ हुआ है वहां भासेंगे और राकने के बाद दो घंटा बाद आके यहां पे थोरा सा इधर-उदर करणी है नहीं तो यह जो घाम है इंद टोटल श्रा शुपटालिट को विखर जाएगा और प्राब्लेम. तो यहां पर देखें तो पहले चीज़ आपको यहां पर देखा था यह तो यहां पर जो हम लोग स्कूरू डाला था यह तो टाइट हो चुका है और बहुत ही अच्छी तरह के यहां पर हो गया तो यह बहुत ही अच्छा हो गया और यह खुलेगा भी नहीं तो जितना सारे स्कूरू सामने यह पर बना लिया आप इसको हम ठीक्स करेंगे तो यह पर हो जाएगा और नीचे बाला भी यहां बर भी हो गया पहले हम करते हैं इसको लागाते हैं तो आप जब यह फीक्स्ट हो जाएगा तो आपको इसको लेकर आना होगा तो यह आ गया उपर आप इसको लागाना होगा लागाने के लिए आपको सबसे अच्छा होगा तो यहां पर फाइनली मेंने फिक्स्ट कर लिया हूँ और यह टूटाली फिक्स्ट हो गया है आप आपको में आन करके दिखाता हूं यह और कैसे होता है तो लैपटाप आन होगे आप देख पार आवार्ट सबीचीज यहां पर ठीक से काम कर रहा है कोई दिग्दत है तो इसी तरह के से आप लैपटाप का हिंच फिक्स कर सकते हो और अगर आपका कोई भी प्रोब्लेम यहां पर हो तो मेरे को कमेंट पर बताओ या फिर मेरा वाटसब नमबर दिया हुआ है वहाँ पर कंटक्ट करो आपका लैपटाप अगर कुछ प्रोब्लेम होगा तो मैं यहां पर फिक्स कर सकता हूं या फिर आपका कुछ सॉलिसन चाहिए तो मेरे को बताना में वह भी फिक्स कर दूंगा तो दोस्तों इस घर भाइटे कैसे रिपैर करेंगे इसका वीडियो अगर वीडियो अच्छे लगए तो लाइक करना और मेरे चैनल पर नहीं हो तो प्ल